नमस्कार दोस्तों, आज एक बात करते हैं। मेरे पास जो वीडियोस हैं उनमें कमेंट्स आते हैं कि हम सुबह सुबह फ़ैट कम करने के लिए नींबू पानी लें या नहीं लें। सुबह सुबह फ़ैट कम करने के लिए जो लोग खाली पेट गर्म पानी पीते हैं वो शरीर में फ़ैट को डिज़ोल्व तो करते हैं, फ़ैट डिज़ोल्व होता है, लेकिन आप उसमें डालें क्या, ये मुख्य बात है। और हम लोग कई बार ऐसी चीज़ें डाल लेते हैं जिसकी वजह से हमें बड़ी तकलीफ़ें पैदा होती हैं। आप एक काम करिएगा, जो नींबू पानी नमक डालकर गर्म पानी के साथ लेते हैं, कई लोग नमक डाल के लेते हैं, कई लोग शहद डाल कर लेते हैं। नमक तो डालना नहीं है, नमक मत डालिए, नमक की मात्रा शरीर में ज़्यादा नहीं जानी चाहिए, तो नींबू के साथ नमक तो नहीं। इसके साथ आप शहद और नींबू लेते हैं। अब मैं आपको एक तासीर की बात करता हूँ। शहद की तासीर जो है वो है बढ़ाने, यानी गुण धर्म बढ़ाने की तासीर होती है। शहद को आप जिसके साथ भी मिलाएंगे वो उसकी तासीर को बढ़ा देगा। अगर आप शहद हल्दी के साथ लेंगे तो वो हल्दी की तासीर को बढ़ा देगा, यानी हल्दी का एंटीबायोटिक तत्व जो है उसको बढ़ा देगा और हमारे शरीर में हल्दी का गुण बहुत ज़्यादा हमें मिल जाएगा। ऐसे ही शहद किसी भी दवाई, आयुर्वेद की हर दवाई के साथ शहद के चूर्ण को मिलाकर पेस्ट बनाकर देने का निर्देश दिया जाता है। शहद के साथ लेने से उस दवाई का तासीर, उसकी ताकत बढ़ जाती है। हमने उस शहद को नींबू के साथ लिया। नींबू की खटाई है काटना, उसका काम है काटना, वो काटेगा तो हमारे शरीर में जैसे ही जाएगा वो फैट को भी काटेगा, वो हमारे कफ को भी काटेगा, हमारे शरीर की एनर्जी को भी कम करेगा। आप देखेंगे जिस भी व्यक्ति ने लगातार पंद्रह दिन गर्म पानी के साथ शहद और नींबू लिया है, उसको पंद्रह से बीस दिनों में ही शरीर में एक अजीब सी कमजोरी महसूस होगी। अब वो पता नहीं चलता, वो क्या सोचता है कि मेरा फैट कम हो रहा है इसलिए मुझे ये कमजोरी महसूस होती है। लेकिन मैं एक बात बता दूं, अगर आपने लगातार एक महीना दो महीना नींबू और पानी ले लिया, नींबू और शहद ले लिया गर्म पानी में, तो घुटने में दर्द शुरू हो जाएगा। कुछ समय बाद आपको पिंडलियाँ एकदम से ऐसी ऐसी कमज़ोर सी महसूस हो जाएगी, आपकी स्किन में लटकन आनी शुरू हो जाएगी, ऐसा फीलिंग होगा कि मेरा शरीर जो है वो बड़ा डाउन सा हो रहा है। हो सकता है थोड़ा बहुत आपको फैट भी कम नज़र आए, लेकिन ये अदर जो नुकसान है उसके सामने कुछ नहीं है। तो ये जो फैट है ऐसे कम मत करिए आप, ये शरीर में कमज़ोरी देगा। ये हमारे अनुभव में आया है, वो मैं आपको बात बता रहा हूँ जो हमने सौ लोगों से बात की, जिनको पहले हमने भी बताया था, फिर उसके बाद में रिजल्ट्स आए, तब पता चला अरे ये तो चीज़ गलत है, इसको ज़्यादा नहीं लेना चाहिए। हाँ, दस दिन तक आप ले लीजिए, दस दिन तक लीजिए, कोई मना ही नहीं, लेकिन उसके आगे लंबा मत खींचिए, वो नुकसान देगा। दस दिन के बाद भी आपको हो सकता है कईयों को तो पाँच दिन में भी जो है वो कमज़ोरी महसूस हो। अच्छा, एक चीज़ और बताऊँ, माताएं बहनें जो नींबू के साथ शहद लेती हैं उनको पेट संबंधी समस्या, likoria टाइप की समस्या जो है वो खड़ी हो जाती है। उनके लिए बहुत गलत है ये, उनके शरीर में अंदरूनी कमजोरी पैदा हो जाती है। उनको नींबू शहद नहीं लेना है, वो बहुत ज़्यादा हैवी होता है। पाँच दिन ले लीजिए, अधिकतम दस दिन बस, उसके बाद में एक महीने डेढ़ महीने का गैप दीजिए, फिर दस दिन ले लीजिए, फिर एक महीने का गैप दीजिए। फिर भी आप खुद स्वयं महसूस करें कि अगर वो आपको कमज़ोरी दे रहा है तो आप उसको ना लें। आप कई पूछेंगे इसका अल्टरनेट क्या है, क्या कर सकते हैं। देखिए, हमारे घर में तीन चार चीज़ें बहुत अच्छी होती है रसोई में। एक तो जीरा, जीरा हमारे शरीर के लिए पाचक होता है, वो हमारे शरीर के पाचन तंत्र को स्ट्रोंग करता है। तो आप जीरा जो है रात को भिगोकर सुबह चाय जैसे लेते हैं, उस चाय से भी आधी मात्रा में उसको उबालिए, उबाल कर उसका रस पूरा आ जाए। रात को भिगोना आधा चम्मच, आधा गिलास या आधे से थोड़ा ज़्यादा जो है वो गिलास में भिगो दीजिए। सुबह उसको उबालिए और उसको चाय की तरह शिप ले लेकर आधा गिलास से थोड़ा कम करके पी लीजिए। ये सुबह खाली पेट कर सकते हैं, लेकिन ये भी दस से पंद्रह दिन करना, पंद्रह दिन बस अधिकतम, एकदम कमज़ोर नहीं होना हमें, थोड़ा कम करेगा वो, हमारे फैट को थोड़ा डिजोल्व करेगा, यानी जो एक्स्ट्रा हमारे शरीर में जो मल जमा हुआ है उसको डिजोल्व कर देगा, उसको हटा देगा और फैट को थोड़ा कम करेगा। इसी के साथ एक आता है अजवाइन। अजवाइन हमारे घर में होता है, पाचक है, सबको पता है, भोजन करने के बाद में भी लिया जा सकता है। उसको भी आप रात को भिगोकर सुबह उबाल कर पानी के साथ, ठंडा पानी थोड़ा सा गुनगुना सा हो जाए, फिर शिप ले लेकर उसको भी पिया जा सकता है, लेकिन वो भी अत्यधिक मात्रा में नहीं, दस दिन लीजिए फिर रोक दीजिए। अब एक चीज़ ध्यान रखना, एक साथ सब चीज़ें कभी नहीं करना। एक बार नींबू आपने कर लिया, बीच में दस दिन का गैप दे दीजिए, फिर अजवाइन का दस दिन का कर लिया, फिर दस दिन का गैप दे दीजिए, फिर जीरे का कर लिया, फिर दस दिन का गैप दे दीजिए। ऐसा करिए और फिर आप महसूस करिए शरीर में क्या महसूस हो रहा है। अगर शरीर में आपको ठीक लग रहा है तो आप अनवरत आगे जारी रखिए, अगर नहीं लग रहा है तो बंद कर दीजिए। एक चीज़ वो है शहद और गर्म पानी। गर्म पानी सुबह सुबह हमने गर्म किया, शहद को कभी भी गर्म नहीं करना चाहिए, ये हमेशा ध्यान रखना। कईयों को क्या पता नहीं होता, पानी गर्म किया उसी में शहद डाल दिया, वो शहद भी गर्म हो जाएगा, वो गलत है, उससे आपको शहद का गुण नष्ट हो जाएगा, वो आपको लाभ नहीं देगा। आप पानी गर्म कीजिए एक गिलास में, उतार लीजिए, आंच से, गर्मी से, चूल्हे से उतार लीजिए, उसके अंदर एक चम्मच शहद को मिलाइए, वो मिलाकर बैठकर शिप करते हुए, ऐसे पूरा एकदम नहीं पीना, शिप करते हुए उस पूरे शहद के पानी को पीना। ये जितने भी पानी आप पी रहे हो ये आपको शिप करते हुए ही पीना है।
जैसे मैंने सुबह की दिनचर्या बताई थी, सुबह उठते ही पानी पीना, वो थोड़ा पी लीजिए, वो पानी पिया, फ्रेश होके आ गए आप, थोड़ा सा आपने योगासन किया, उसके बाद में ये पानी का सेवन आप कर सकते हैं। ये पानी का सेवन आपका हो जाए, उसके बाद कोई आपको नाश्ता करना है या जो भी अन्य जो आपकी क्रियाएं हैं वो करनी है। ये खाली पेट ही होना चाहिए। ये खाली पेट आपका हो जाता है तो आपके फैट को ये डिजोल्व करेगा। इसके साथ योगिक क्रियाएं, कदम ताल और थोड़े बहुत आसन अगर आपने कर लिया, जैसे सूर्य नमस्कार ही कर लिया, तो आपको उस पानी का प्रयोग उपयोग बहुत ज़्यादा मिलेगा, उसका लाभ आपको मिल जाएगा। चाहे 3 आसनों का कॉम्बो हमारा है, पर्वत शशांक भुजंगासन, ये कॉम्बो आप कर लीजिए, आपका शरीर बहुत हल्का हो जाएगा वो पानी के साथ। जीरा, अजवाइन, नींबू पानी और शहद पानी, ये 4 चीज़ें बताई, जिसमें नींबू पानी का मैंने आपको मना किया है, 10 दिन से ज़्यादा कभी नहीं लेना और कोशिश करना कि नींबू पानी नहीं ले, बहुत मजबूरी हो जाए, शरीर बहुत भारी है तो एक बार 10 दिन, इससे ज़्यादा नहीं, वरना हड्डियाँ जो है कमज़ोर हो जाएंगी। सुबह जैसे आपने पानी पी लिया, पानी पीने के बाद में कुछ योगिक क्रियाएँ कुछ मैं आपको फिर भी बता ही देता हूँ। एक मैंने आपको कॉम्बो बताया था जो खड़े होकर था, सिंपल सा है, कुछ नहीं है, उसमें कोई ज़्यादा खींचतान भी नहीं करनी, बस हल्का सा है, लेकिन उसको अगर आप 15 बार भी कर लेंगे इतना पसीना आ जाएगा। कदम ताल, ऐसी आपने 5 से 10 मिनट कदम ताल कर ली, हल्की सी जॉगिंग कर ली, ये भी 5 मिनट कर लिया। ये करने के बाद आपको क्या करना चाहिए, वो जो एक कॉम्बो मैंने बताया था वो इस नींबू पानी या जीरा पानी या अजवाइन पानी या शहद पानी के बाद ये करना है। हाथों को श्वास भरते हुए ऊपर की ओर लेकर जाना, पूरा श्वास भरते हुए ऊपर लेकर जाना है, दोनों पांवों को कंधे के बराबर खोलना है। ये छोटा सा कॉम्बो है लेकिन करना इसका लाभ बहुत है। श्वास भरेंगे, श्वास छोड़ते हुए डाउन, हथेलियों को जमीन पर रखना, श्वास भरते हुए पीछे, श्वास छोड़ते हुए रिलैक्स, श्वास भरते हुए दाहिनी ओर, श्वास छोड़ते हुए रिलैक्स, श्वास भरते हुए बाईं ओर अप। इसमें क्या करना है, श्वास छोड़ते हुए आगे जाना, पाद हस्तासन, श्वास भरते हुए हस्तोत्तान पीछे जाना, श्वास छोड़ते हुए रिलैक्स, श्वास भरते हुए दाहिनी ओर तिर्यक ताड़ासन रिलैक्स, श्वास भरते हुए बाईं ओर तिर्यक ताड़ासन रिलैक्स। और ये हमारा हुआ एक सर्किल। अब सेकंड सर्किल शुरू करना, फिर श्वास भरना, और श्वास छोड़ते हुए आगे झुकना। जैसे श्वासों का मैंने बताया था, आगे झुकना, छोड़ना है, पीछे झुकना, भरना है, साइड में झुकना, भरना है, साइड में झुकना, भरना है। बस ये आपका एक पैकेज हो गया। सुबह सुबह गर्म पानी के साथ अगर आप जीरा, अजवाइन, नींबू नहीं लेना चाहें तो सिंपल शहद और गर्म पानी इतना ही ले लीजिए। उसके बाद में ये क्रियाएं करिए, पंद्रह दिन में रिजल्ट देखिए। फिर उसके बाद में हमें भी बताइएगा आपको कितना रिलीफ मिला, दो किलो एक किलो वज़न कम हुआ है या नहीं हुआ है। फिर उसके बाद में बताइएगा। जिसका अधिक वज़न है उनका थोड़ा कम जल्दी होगा, एक सौ दस किलो है तो उसका एक सौ पाँच हो सकता है, लेकिन जिसका सत्तर है उसका पैंसठ में आने में बहुत टाइम लगता है। तो थोड़ा सा आप अपने शरीर को समझिए, कैसा शरीर है, क्या बोल रहा है, उसके हिसाब से आपको गर्म पानी और नींबू पानी का और इनका सबका सेवन लेना चाहिए। तो आज की हमारी चर्चा थी कि नींबू पानी शरीर के लिए लाभदायक या नुकसानदायक। ये ध्यान रखना है कि नींबू पानी हमें ज़्यादा मात्रा में नहीं लेना है, शरीर के लिए नुकसान करेगा। बस यही बात आज मैं कहना चाहता था। खान पान का हमें ध्यान रखना चाहिए, किस चीज़ को कब लेना चाहिए, कैसे लेना चाहिए, ये भी हमें पता होना चाहिए। और अत्यधिक मात्रा में ली हुई चीज़ें हमारे शरीर के लिए नुकसानदायक होती हैं। योगिक क्रियाएं, प्राणायाम हम हमेशा हमारे शरीर को मजबूत करते हैं, ऑक्सीजन की मात्रा को बढ़ाते हैं, शरीर स्ट्रोंग होता है। ये क्रियाएं हमें करनी चाहिए। तो ये कुछ बातें आज शेयर करना चाह रहा था। तो अब मेरे साथी घनश्याम के साथ मैं Dr.Manoj Yogacharya आपके लिए ये दुआ करते हैं कि आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें। और अब इजाज़त लेंगे Trinetra TV के लिए। नमस्कार।